दिल्ली में हुई बैठक में मुख्यमंत्री ashok gehlot और sachin pilot के बीच हुई सुलह से कांग्रेस को बड़ी राहत मिलती नजर आ रही है। ऐसा इसलिए क्योंकि गहलोत पायलट गुट के नेताओं के बीच भले ही आंतरिक रूप से एकजुटता नहीं हो, लेकिन सार्वजनिक रूप से एकजुटता देखने को मिल रही है। गहलोत के बाड़मेर प्रवास के दौरान कांग्रेस के नेताओं ने एकजुटता का संदेश दिया। पायलट गुट के कैबिनेट मंत्री हेमाराम चौधरी और ओबीसी आरक्षण के मामले को लेकर गहलोत से नाराज माने जा रहे विधायक हरीश चौधरी भी मुख्यमंत्री के साथ नजर आए। प्रदेश में इसी साल विधानसभा चुनाव होने हैं और मुख्यमंत्री ashok gehlot का बाड़मेर दौरा अपने आप में खास माना जा रहा है। मुख्यमंत्री ashok gehlot के दौरे को लेकर दोनों गुट के नेता एकजुट नजर आए। बाड़मेर दौरे पर पहुंचे मुख्यमंत्री ने सर्किट हाउस में कांग्रेस विधायकों एवं वरिष्ठ नेताओं के साथ बैठक कर मंथन किया और फीडबैक लिया। बताया जा रहा है कि बैठक में सबको एकजुटता के साथ आगामी विधानसभा चुनाव लड़ने का संदेश दिया गया। गहलोत ने कैबिनेट मंत्री हेमाराम चौधरी, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता एवं विधायक अमीन खान, पंजाब कांग्रेस प्रभारी एवं विधायक हरीश चौधरी, विधायक मेवाराम जैन, विधायक मदन प्रजापत, विधायक पद्माराम मेघवाल, जिला प्रमुख महेंद्र चौधरी, कांग्रेस नेता कर्नल मानवेंद्र सिंह जसोल, पूर्व मंत्री गफूर अहमद समेत तमाम कांग्रेस के नेताओं के साथ बैठे करके विभिन्न मुद्दों पर मंथन किया। हरीश चौधरी ने ट्विटर पर एक तस्वीर शेयर की है जिसमें मुख्यमंत्री के साथ कांग्रेस के विधायक एवं कई नेता बैठे नजर आ रहे हैं। चुनाव नजदीक आने के साथ विभिन्न पार्टियों के राजनेताओं के नेताओं का दौरों का सिलसिला भी तेज हो गया है। इसी क्रम में शिवसेना के नवनियुक्त राजस्थान प्रदेश प्रभारी चंद्रराज सिंघवी जोधपुर प्रवास पर पहुंचे थे। यहां उन्होंने दावा किया कि इस बार राजस्थान में एनडीए की सरकार बनेगी, इस सरकार का पार्ट शिवसेना भी होगी। इस दौरान उन्होंने कहा कि राजस्थान में शिवसेना भी अच्छा प्रदर्शन करेगी और कम से कम 50 सीटों पर शिवसेना के प्रत्याशी ताल ठोकेंगे। कांग्रेस आलाकमान की ओर से आगामी विधानसभा चुनाव मुख्यमंत्री ashok gehlot और sachin pilot के संयुक्त नेतृत्व में लड़ने की मुद्दे पर भी सिंघवी ने प्रतिक्रिया दी। ashok gehlot और sachin pilot पर हमला बोलते हुए उन्होंने कहा कि दो दिवालिया मिलकर यदि कोई कंपनी खोलते हैं तो वह दिवालिया कंपनी ही होती है। सिंघवी इस दौरान ये तक कह गए कि दो दिल जले कभी दिल मिले नहीं हो सकते। इसके साथ ही उन्होंने दावा किया कि यदि राजस्थान में सिर्फ ashok gehlot के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाए तो कांग्रेस के खाते में महज 26 सीट आएगी।
और अब यदि sachin pilot ने उनका साथ दिया तो करीब छियालीस सीट आ जाएगी। सिंघवी ने मुख्यमंत्री ashok gehlot की लोकप्रियता के सवाल पर कहा कि जिसका बेटा लोकसभा चुनाव भारी मतों से हार जाए और जिस वार्ड में रहते हैं उस वार्ड से भी हार जाए तो उनकी लोकप्रियता कैसी है या किसी से छुपी हुई नहीं है। राजस्थान सरकार द्वारा महंगाई राहत कैंप पर ashok gehlot को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि राजस्थान की जनता भिखारी नहीं है कि एक सौ यूनिट बिजली फ्री देखकर उन्हें वोट दे देगी। सिंघवी ने कहा, अगर आप ऐसा सोचते हैं तो यह आपकी गलतफहमी है। यह फार्मूला केजरीवाल ने गुजरात में चलाने का प्रयास किया था, लेकिन गुजरात की जनता ने उचित जवाब दिया। ठीक इसी तरह राजस्थान की जनता का साढ़े चार सालों तक शोषण करने के बाद अब मुफ्त का झुंझुना हाथों में लेकर चुनाव नहीं जीता जा सकता।